नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको Google Drive को कैसे यूज करते हैं उसके बार में बताऊंगा उसमें कैसे दोकुमेंट अप्लोड करना है और कैसे सेर करना है तो देख सकते हैं आप यहाँ पर मेरे मोबाइल की में स्क्रीन है यहाँ पर मैं प्ले स्टोर में जाता हूँ और आपने Google Drive को डाउन लोड कर ले रही है देखे Google Drive में जाता हूँ मेरे मिरे इसमों लेडी डाउन लोड है देखे यहाँ पर दिखा रहा है तो मैं इसको उपन कर लेता हूं यहां पर कुछ एक फाइल पहले से अप्लोड है तो मैं नई ठाइल अप्लोड करने के लिए क्लिक करता हूं प्लस में then after बहुत सारे options देख रहे हैं तो यहां पर आपको upload में क्लिक करना है upload में क्लिक करने के बाद देखें मैं इस वाली देखेगा देखें से नीचे जाते हैं किलियर केच सजेशन सजेशन में देखें डाटा यूज ट्रांसपल फाइल्स ओनली वाइफाई तो इसको मैं डियन टिक करता हूँ उसके बाद देखें अभी यहाँ पर यह ओलेडी से हो गया तो यह देख सकते हैं अगर मैं फाइल खोल के देखूं तो यह मेरी जो इमेज थी मोबाइल की इमेज यहाँ पर अप्लोड होगी तो अभी सेयर करना है तो तीन डॉट में क्लिक करना है लिं को देख सकते हैं मैं किसी भी ब्राउजर में खोलूं जैसे देखें मैं देखें सैमसंग ब्राउजर में जाता हूँ यहाँ पर अभी मैं इस लिंग को कॉपी और पेस्ट करता हूँ देखें पेस्ट करने के बाद मैं गूप जाता हूँ तो गूप जाने के बाद देखें यह मेरा यहां पर फाइल खुल गया मुझे इसको अपलोड करने के लिए जो उपर साइन बना इस पर किलिक करना है देखे मैं दिखा रहा हूं आप इस पर किलिक करें और यह देखिए allow samsung internet to access photo media files on your device allow मैं आपने किलिक करना है किलिक करते देखे स्टार्टिंग डाउनलोड और डाउनलोड अलड़ी सक्सेस्पूल हो गया उपन फाइल को करूं तो यहां पर देखे मेरी फाइल मेरे फॉन की मेमोरी में सेव होगी देख सकते हैं तो यहां पर यह जो मेरी फाइल है यह गैल्दी में सेव होगी है अगर आपने link sharing को आफ कर झाल झाल झाल